Hello guys, welcome to the channel Biology Simplified. And आज का हमारा जो टॉपिक है डिस्कशन का that is कि मैंने ये बायोलॉजी Simplified चैनल क्यों बनाया है एंड इसके क्या बेनिफिट्स होने वाले हैं। तो friends, most of the students who are enrolled और जितने भी स्टूडेंट्स जो ज़्यादातर देख रहे हैं, या तो वो अपने किसी न किसी पीएचडी एंट्रेंस एग्ज़ाम के अंदर में इनरोल अप हैं या उसकी तैयारी कर रहे हैं, या फिर वो अपने मास्टर्स या फिर यूजी लेवल पे अभी इनरोल्ड अप हैं, ठीक है, एंड वो उसकी पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है। बट ख़ास तौर से ये चैनल बना है उन लोगों के लिए जो कि लाइफ साइंस रिलेटेड फील्ड के अंदर में अपनी पढ़ाई कर रहे हैं या फिर उसी फील्ड में आगे जा कर के अपनी पीएचडी करना चाहते हैं, ठीक है। अब फ्रेंड्स क्या होता है कि जितने भी हमारे लाइफ साइंस वाले जो पोर्शंस रहते हैं, ठीक है, we talk about the life science portion, तो इसके अंदर में काफ़ी सारे मल्टीपल टॉपिक्स रहते हैं, ठीक है, which is which diversifies itself from botany, zoology, um, biochemistry, uh, microbiology, then um, biotechnology, ठीक है, immunology, cell biology and other other stuffs, ठीक है। उन सब चीज़ों के अंदर में बेसिकली अपने आप को uh, इतने पोर्शन के अंदर में उसने डिवाइड करके रखा हुआ है, ठीक है। अब वहीं पे बात करते हैं किसी एक इंडिविजुअल की जिसने सिर्फ और सिर्फ माइक्रोबायोलॉजी पढ़ा है या जिसने सिर्फ और सिर्फ बायोटेक्नोलॉजी पढ़ा है, तो वो सिर्फ अपने रिस्ट्रिक्टेड एरिया के ऊपर में ही कमांड पोजेस कर सकता है, ठीक है। एंड ज़रूरी नहीं कि मतलब कि उसके कमांड के हुए जो सब्जेक्ट्स हैं उसी से रिलेटेड किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अंदर में आए, ठीक है। तो लाइफ साइंस के अंदर में जितने भी डाइवर्सिफाइड सब्जेक्ट्स रहते हैं, चाहे बॉटनी जोलॉजी से लेकर के इंस्ट्रूमेंटेशन इंस्ट्रूमेंटेशन टेक्नोलॉजी तक, जितने भी हमारे सारे सब्जेक्ट्स होते हैं वो सारे के सारे कवर अप होते हैं लाइफ साइंस के अंदर में। And it is not necessary कि मतलब कि वो सारे सब्जेक्ट्स हमारे माइक्रोबायोलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी ऐसे वाले कैंडिडेट्स पढ़ते हों, ठीक है। तो इस चैनल का होल सोल पर्पस ये रहता है कि जितने भी हमारे ये पर्टिकुलर स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, जो कि चाहे पीएचडी एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हैं या फिर एमएससी लेवल के अंदर में है, यूजी लेवल के अंदर में है, आगे किसी अच्छे इंस्टीट्यूशन में जाना चाहते हैं, चाहे पीएचडी करने के पर्पज़ से, चाहे एमएससी करने के पर्पज़ से, तो उनके पास में एक साउंड नॉलेज रहे एंड उनको ये चीज़ पता चलता रहे कि कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं या कौन-कौन से ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जिनको पढ़ के आसानी से हम लोग ये एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर सकते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल जैसे माइक्रोबायोलॉजी वाला है तो वो कुछ डोमेन्स के ऊपर में उसका कमांड रहेगा, लेकिन साथ-साथ में अगर उसको थोड़ा बहुत अगर प्लांट फिजियोलॉजी, थोड़ा बहुत अगर उसको फर्मेंटेशन टेक्नोलॉजी, थोड़ा बहुत उसको इकोलॉजी एंड इवोल्यूशन रिलेटेड अगर सब्जेक्ट का भी अगर मैटर हो तो उसका एक अच्छे ऑर्गेनाइजेशन में पढ़ना या फिर एक अच्छे ऑर्गेनाइजेशन के अंदर में इन्वॉल्व होकर के एक अच्छा पीएचडी ऑब्टेन करना ज़्यादा आसान होगा एज़ कंपेयर टू कि वो सिर्फ रेस्ट्रिक्टेड फील्ड के अंदर में रह करके उसी सब्जेक्ट के ऊपर में कंटिन्यूसली मेहनत करता रहे एंड आगे जा कर के उसको उस चीज़ का कोई बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट रिजल्ट देखने को नहीं मिलता है। ठीक है, अब जितने भी हमारे ग्रेजुएट्स रहते हैं या जितने भी हमारे पोस्ट ग्रेजुएट्स रहते हैं, ठीक है, खासतौर से लाइफ साइंसेस के, आगे जाकर के लिए उनके लिए जो रास्ता होता है वो दो तरीके से डाइवर्सिफाई होता है, ठीक है, या डाइवर्ट होता है। पहला, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो कि इंडस्ट्री की तरफ पे चले जाते हैं, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो कि रिसर्च लैब की तरफ पे अप्रोच करते हैं। अब रिसर्च लैब के अंदर में भी वो अलग-अलग पोजीशन के ऊपर में काम करते हैं, लेकिन अगर उनको पीएचडी में एनरोल अप होना है तो they should either be JRF और एसआरएफ, ठीक है, एंड जेआरएफ के बाद में ही एसआरएफ बनता है। तो ऑब्वियसली सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया तो ये है कि वो अपने आप को जेआरएफ के तौर पे एनरोल कराए। अब जेआरएफ पे एनरोल कराने के लिए क्या करना ज़रूरी होता है, he or she has to qualify the exam, right? And that particular exam can either be C S I R NET, it can be I C M R, it can be D B T, it can be D S T, ठीक है, it can be GATE, ठीक है। तो इतने ऐसे ये जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स रहते हैं, अल्टीमेटली क्या होता है, इसमें से आपको जब आप ये एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लेते हैं, ठीक है, और आपका रैंक बहुत ही अच्छा आता है, तो आपको automatically J R J R F ship की कैटेगरी में पोजीशन मिल जाता है। फिर जो भी आपका ऑर्गेनाइजेशन है जहाँ पे आप ये काम करना चाहते हैं या पीएचडी करना चाहते हैं, वहाँ पे आपको एक इंटरव्यू आपको क्वालिफाई करना होता है, एंड इंटरव्यू जब आपने क्वालिफाई कर लिया उसके बाद में आप एनरोल अप हो जाते हैं for pursuing your PhD program, ठीक है। अब पीएचडी करने के दौरान में, ठीक है, एंड पीएचडी जब आपका हो रहा है, ठीक है, एंड जब आप जेआरएफ से एसआरएफ पे भी जा रहे हैं तो अल्टीमेटली आपको स्टाइपेंड मिलना शुरू हो जाता है। एंड यही स्टाइपेंड के ज़रिए आपको आपकी कई सारी चीज़ें आपकी प्रोसीड अप होती हैं, जैसे कि purchasing of the raw material हो जाता है फॉर your research purpose, फिर पब्लिकेशन का जो खर्चा होता है, ठीक है, एंड अदर स्टफ जो होते हैं, ठीक है, वो सब चीज़ों के लिए जो भी आपका अरेंजमेंट होता है वो इन्हीं फंडिंग के ज़रिए आपका होता है, ठीक। अब लिस्ट ऑफ कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, जैसे मैंने आपको पहले ही बताया, C S I R, I C M R, D B T, GATE, ठीक है, इवन डी एस टी, ये ऐसे ग्रुप ऑफ एग्जाम्स है जो कि आपके क्या करते हैं, इन सब के अंदर में सिमिलैरिटी क्या होती है, not the C U CET, but The remaining of the five exams, ठीक है, they are associated with providing fellowship. अब इनमें से भी सबसे ज़्यादा वैल्यू सी एस I R का सिर्फ इसी वजह से हो जाता है because यहाँ पे फेलोशिप के अलावा यहाँ पे आपको लेक्चरशिप भी मिल जाता है। तो फेलोशिप और लेक्चरशिप अगर आपको मिल जाता है तो आपको एडवांटेज क्या मिलता है? एडवांटेज आपको इस चीज़ का मिल जाता है कि कल के दिन आप एक अच्छे ऑर्गेनाइजेशन से you can pursue your PhD as well as you can also teach in a university और a college as assistant professor, as assistant professor, ठीक है। तो आपको इस चीज़ का भी बेनिफिट मिल जाता है जो कि आपको I C M R, D B T, GATE या फिर डी एस टी के अंदर में आपको नहीं मिलता। ये सोनली ऐसे टाइप के ऑर्गेनाइजेशन है जो कि सिर्फ और सिर्फ फेलोशिप रिलेटेड, अ, सेगमेंट को ही एम्फेसाइज करते हैं, फेलोशिप ही प्रोवाइड कराते हैं, लेक्चरशिप प्रोवाइड नहीं कराते, ठीक है। इसके अलावा, अ, बहुत सारे ऐसे बच्चे भी होते हैं जो लाइफ साइंस के होते हुए भी किसी दूसरे कॉम्पिटिटिव एग्जाम को देने का, अ, ट्राई कर सकते हैं and that belongs to the field of the agriculture sciences. And agriculture sciences के अंदर में भी अगर बात किया जाए तो आई सी ए आर नेट, ठीक है, ये भी जैसे सी एस I R net था वैसे ही आई सी ए आर नेट भी होता है, ठीक है। इसके अंदर में जो फेलोशिप रहती है वो कंपैरेटिवली थोड़ी सी कम होती है as compare to that of the C S I R and the other examination, but Uh, the main advantage which you can get over here is that there are plenty of ICAR labs <clears throat> as compared to the CSIR labs, right from Jammu Kashmir to Tamil Nadu and from, uh, Gujarat to, uh, Assam and Manipur, ठीक है, ये चारों जगह पे, ठीक है, आई सी ए आर के जो लैब्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं and, uh, therefore one can easily get, uh, themselves enrolled into an ICAR, uh, related, uh, research lab, uh, lab as compared to that of the CSIR related lab. And इसी वजह से कई बार ऐसा भी देखने को मिलता है कि एक, uh, स्टूडेंट है, उसने जैसे सी एस आई आर एग्जाम को क्वालिफाई किया and instead of choosing for the CSIR lab, that, uh, student can, uh, that student sometimes they also opt for the ICAR related institute also, ठीक है। एंड यहाँ पे स्कोप थोड़ा सा ज़्यादा ओपन हो जाता है। स्कोप इस वजह से ज़्यादा ओपन हो जाता है क्योंकि, अ, जितने भी हमारे सब्जेक्ट्स हैं जो या वो पर्टिकुलर स्टूडेंट्स हैं जो कि कन्फाइंड स्टडी तक ही सीमित रह जाते हैं, ठीक है, उनको यहाँ पे एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी मिल जाती है। अपॉर्चुनिटी किस हिसाब से मिलती है? यहाँ पे अगर आपने सिर्फ माइक्रोबायोलॉजी में अगर आपने पढ़ाई किया है, still you have a better opportunity of qualifying the ICAR NET as compare to that of the CSIR NET, ठीक है, because इसके अंदर में अगर आपने सब्जेक्ट चूज कर लिया कि मुझे एग्रीकल्चर माइक्रोबायोलॉजी के अंदर में मुझे अपीयर करना है, तो आपको एग्रीकल्चर माइक्रोबायोलॉजी रिलेटेड, अ, क्वेश्चंस ज़्यादा आते हैं as compare to that of the, नॉन माइक्रोबायोलॉजिकल सब्जेक्ट्स, ठीक है। इसके अंदर में आपको कोई डेवलपमेंटल बायोलॉजी नहीं पूछने वाला है, इसके अंदर में कोई आपको इवोल्यूशन के बारे में नहीं पूछने वाला है, ठीक है। इसके अंदर में core and core microbiology and related subjects, ठीक है, जैसे कि मॉलिक्यूलर बायोलॉजी हो गया, फर्मेंटेशन टेक्नोलॉजी हो गया, फूड माइक्रोबायोलॉजी हो गया, डेयरी माइक्रोबायोलॉजी हो गया, वैसे टाइप के सब्जेक्ट्स आ जाते हैं। तो जो स्टूडेंट्स अपने सिर्फ कन्फाइंड स्टडी ही कर पाते हैं उनके लिए आई सी ए आर नेट जो है वो एक बहुत बड़ा बून की तरह काम करता है, बहुत बड़ा वरदान है उनके लिए, ठीक है। इसके अलावा अगर मान लीजिए कि वो अपने माइक्रोबायोलॉजी के साथ साथ में बहुत सारे दूसरे सब्जेक्ट्स के साथ में भी अगर अपने आप को कोप अप कर लेते हैं, ठीक है, जैसे developmental biology, ecology, evolution, biochemistry related subjects को भी अगर बहुत ही अच्छा उनका स्ट्रॉन्ग होल्ड रहता है तो no doubt they can qualify other examination also like C S I R, I C M R, D B T, GATE, D S T, ठीक है। डी एस टी का सबसे अच्छा चीज़ ये रहता है कि अगर आप कंटिन्यूसली अगर आप टॉपर रह चुके हैं, ठीक है, चाहे स्कूल लेवल पर अगर आप टॉपर हैं, ग्रेजुएशन लेवल पे आप यूनिवर्सिटी टॉपर हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल पे यूनिवर्सिटी टॉपर हैं, तो आपको डी एस टी का इंस्पायर फेलोशिप आपको काफ़ी आसानी से मिल जाता है, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं कि आखिर ये चैनल आपको ऑफर क्या करता है। तो this channel basically offers you knowledge, knowledge regarding, knowledge regarding qualifying the exam for the C S I R NET, ठीक है, जो सी एस I R NET को क्वालिफाई करना चाहते हैं उसके बारे में आपको नॉलेज मिल सकता है। Then uh, जो गेट, ठीक है, then other exams like I C M R, ठीक है, डी बी टी, ऐसे टाइप के हमारे जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स हैं, ठीक है, जो पीएचडी ओरिएंटेड एग्ज़ाम्स हैं, ठीक है, जो भी हमारे पीएचडी ओरिएंटेड एग्ज़ाम्स हैं उनसे रिलेटेड जितने भी एग्ज़ाम्स हैं उनका जो स्टडी रहेगा, ठीक है, उनसे रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट्स रहेंगे वो इस पर्टिकुलर चैनल पे आपको ज़्यादा अच्छे से क्लियर होंगे, ठीक है। इसके अलावा जो भी यूजी से पीजी लेवल की तरफ पे जाने के लिए कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स फेस करता है, ठीक है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि बहुत सारे हमारे जो चैनल व्यूअर्स होते हैं वो ज़्यादातर पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट्स होते हैं और कई बार यूजी स्टूडेंट्स को उसमें बहुत ज़्यादा कुछ ग्रास्प करने को नहीं मिलता है, लेकिन इसमें यूजी से पीजी लेवल पे भी जाने के लिए काफ़ी अच्छे खासे सब्जेक्ट्स को काफ़ी अच्छे तरीके से कॉन्सेप्चुअलाइज तरीके से प्रेजेंट करने की मैंने कोशिश की है, ताकि आप लोग जो पीजी भी करें तो किसी अच्छी यूनिवर्सिटी से आप लोग उसको परस्यू कर सके। अब अगर सी एस I R की बात करते हैं या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की बात करते हैं तो उनके अंदर में जो मेन सब्जेक्ट्स आपके आते हैं वो होता है ecology, developmental biology, animal physiology, animal habitat, biochemistry, plant physiology, botany and genetics, molecular biology. कुल मिलाकर के सारे के सारे सब्जेक्ट्स हमारे एक ही चीज़ के अंदर में आपके आ, काउंट अप होते हैं that is the life sciences ठीक है? एंड इस चैनल के अंदर में जितने भी हमारे लाइसेंसेस के अंदर में मेजॉरिटी ऑफ़ द पोर्शंस जो रहते हैं, हम लोग उसको कवर अप करने की कोशिश करते हैं। एंड साथ साथ में इसके अंदर में एक बहुत ही अच्छे तरीके से कॉन्सेप्चुअलाइज वीडियो के ज़रिए आपको, आपके सामने में चीज़ें रखी जाती है ताकि आप किसी अनफैमिलियर सब्जेक्ट को भी आप लोग इस कॉन्टेक्स्ट में और इस तरीके से पढ़ें कि आप लोग चीज़ों को ज़्यादा अच्छी तरीके से समझ सकें। आप लोग इस तरीके के वीडियोस को देखें या फिर इस टाइप के कंटेंट को पढ़ें ताकि आपको चीज़ें मेमोराइज भी होती रहें। और साथ साथ में क्या होगा कि हम लोग इसके अंदर में जितने भी प्रीवियस ईयर कोई क्वेश्चन फॉर्मेट्स रहते हैं, ठीक है, उसको भी हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करेंगे ताकि हमें एक स्ट्रेटेजी हम उसका बना सकें कि आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में अगर हमें कुछ अगर अप्रोच करना है तो हम उसको कैसे अप्रोच कर सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा इस चैनल के अंदर में जो वैकेंसीज भी निकलती हैं, कहीं पे रिसर्च एसोसिएट का पोस्ट निकलता है या कहीं पे अगर टीचिंग का पोस्ट निकलता है या कहीं पे रिसर्च लैब के अंदर में पोस्ट निकलता है तो उसके बारे में भी आपको इस चैनल के अंदर में अपडेट किया जाएगा। इसके अलावा इसके अंदर में कई सारे लाइव सेशंस होंगे जहाँ पे हम लोग पर्सनली एक दूसरे के साथ में इंटरेक्ट करके किसी एक टॉपिक के ऊपर में हम लोग स्टडी कर सकते हैं। आप लोग अपने क्वेश्चन डायरेक्टली पुटअप कर सकते हैं और उस क्वेश्चन को हम लोग वहाँ पे सॉल्व आउट करने की भी कोशिश करेंगे। ठीक है? So with all these things I would like to conclude by uh, just saying that if you like this channel hit the like button. If you are uh, also if you uh, want you can share uh, this among your friends. And uh, last but not the least do subscribe my channel. That's all from my side. Thank you very much. Take care.